आज हम शुरू करते हैं worksheet नंबर 67। ये आपकी सिक्स टू एट क्लास की worksheet है। ये दोनों लैंग्वेज में आई है, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, तो मैं दोनों में डाल रही हूँ, आप लोग ले लेंगे। इसके अलावा ये आपकी साइंस की worksheet, आप लोग इसे साइंस में कर सकते हैं, क्योंकि आप पूछते तो मैं बता रही हूँ, वरना मेरा सजेशन तो यही है आप सबके लिए कि आपका सब्जेक्ट वाइज अलग आ रही है, आप उसको अलग अलग कॉपी में करें, और जो सिक्स टू एट की अलग एक साथ आती है उसको आप लोग एक ही रजिस्टर बनाएं तो उसमें करें, ज़्यादा बेहतर रहेगा। उस पर आपको सब्जेक्ट्स नहीं लिखने, वो आपकी सारी हैप्पीनेस की ही होती हैं, क्योंकि कभी भी कोई भी सब्जेक्ट की आ जाती है, किसी भी सिचुएशन पे किसी भी कॉन्सेप्ट पे बात हो जाती है, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पे आप डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन यानी अच्छे से लेबल कर लेंगे, worksheet नंबर डाल देंगे, क्लास, अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम और डेट आप लोग डाल लेंगे। चलिए देखते हैं आज हमें क्या पढ़ना है। जस्ट लाइक एवरी डे, हर रोज़ की तरह I was watering plant in my terrace garden, यानी कि हर रोज़ की तरह मैं अपने गार्डन में पानी डालने गई पौधों को। सडनली और lot of honey bees came flying, एकदम ही से अचानक से बहुत सारी हनी बीज आ गई, उड़ने लगी। व्हेन आई चेक्ड केयरफुली, और जब मैंने ध्यानपूर्वक देखा, आई नोटिस्ड, मैंने नोटिस किया, a honeycomb on one of the big plant, एक बहुत बड़े से प्लांट पे हनी कॉम्ब है। हनी कॉम्ब माने बरमाखी का छत्ता। I was very excited to see it because I had only read about in it in book till now, यानी कि मैं उसे देख के बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गई, बहुत ज़्यादा खुश हो गई। क्यों? क्योंकि मैंने आज से पहले सिर्फ ये चीज़ें बुकों में ही देखी थी और पढ़ी थी, किताबों में ही, है ना, कभी रियल लाइफ में इस चीज़ को मैंने नहीं देखा था। Now I understand why reading books is so important. मुझे अब पता चला कि किताबें पढ़ना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्यों है। I had sorry had I not learn about staying away from the honeycomb, अगर मैं नहीं पढ़ती कि हनी कॉम से दूर रहना चाहिए, I would have touch it out of curiosity and got bitten by the honey bees, यानी कि अगर मैं ये नहीं पढ़ती कि इनसे दूर रहना चाहिए तो मैं उसको जाके छू लेती। एक्साइटेड में, एक्साइटमेंट जो उसको हो रही थी, उसने पहली बार देखा था और वो उसे छू लेती, और जब वो छूती तो हनी बीज उसे काट लेती। बिटन माने क्या होता है? काटना, ठीक। Comes let find us more interesting information, चलो आओ हम और ज़्यादा इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन फाइंड आउट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको ये हनी बीज का आपको हनी कॉम दिया गया है, ठीक। इसके अलावा अब आपका पहला क्वेश्चन है, what is the shape of the honeycomb, यानी हनी कॉम की जो आकृति है, यानी उसको जो शेप है, आकार है, वो किस आकार का होता है।
तो जब मैंने इसको देखा तो आप अगर बाहर से देखें तो ये कभी कभार हाफ ओवल के शेप का भी होता है, कभी कभार हाफ सर्कल के शेप का भी होता है, ठीक। लेकिन क्योंकि यहाँ हनी कॉम का शेप पूछा गया तो हम इस चीज़ का शेप बताएंगे, ठीक है। जब मैंने इसको गूगल पे सर्च किया तो भी यहाँ पे आपको यही आ रहा है हेक्सागोनिकल शेप, तो आप इसका आंसर यही लिख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the substance in honeycomb. Honeycomb में कौन कौन सी चीज़ें आपको मिलती हैं and how it is beneficial for us, और वो हमारे लिए किस तरह से बेनिफिशियल हैं, किस तरह से वो हमें बेनिफिट कर देती हैं। रॉ हनीकॉम यानी कच्चा हनीकॉम जो होता है, it's is jam packed with vitamins, calcium, iron, magnesium and antioxidant. क्योंकि देखिए यहाँ पे हनीकॉम की बात हो रही है तो उसमें शहद इंक्लूड है अपने आप, और मैंने जो आंसर लिखा है इस आंसर में भी हमने जो भी खूबियाँ बयान की हैं, जो भी बातें आपको बताई हैं, वो शहद के अंदर भी पाई जाती हैं, ठीक है। तो आप ये नहीं कहेंगे कि मैम हनी कॉम में हमें शहद मिलता है और आपने शहद का कहीं नाम भी नहीं लिया, ठीक है। गिविंग योर इम्यूनी सिस्टम यानी आपको जो इम्यूनिटी पावर है उसका जो सिस्टम है अब बूस्ट उसको बढ़ाती है, and giving our body other nutrient, और हमारी बॉडी को और दूसरे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो भी प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, do you know that honey bee play a very important role in protecting the environment. क्या आप जानते हैं कि किस प्रकार हनी बीज जो हैं हमारे एनवायरनमेंट को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कलेक्ट इंफॉर्मेशन अबाउट इट, इसके बारे में पता करिए और इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके लिखिए। तो मैंने लिखा bee pollinates about a third of the things we eat and play an important role in maintaining the planet's ecosystem. ठीक है, यानी कि जो भी चीज़ हम खाते हैं उसके अंदर से वो मिठास जो ज़्यादा होती है ना उसको वो ऑब्जॉर्ब कर लेती है ताकि हमें उससे कोई नुकसान ना हो, ठीक। तभी तो वो मीठी मीठी चीज़ों को कलेक्ट करके ही तो शहद बनाती है, ठीक। इसके अलावा वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है इकोसिस्टम को मेंटेन करने में। देखिए इसका आंसर अगर हम डीप में जाए तो बहुत लेंथी हो सकता है, लेकिन लंबा आंसर लिखने की ज़रूरत नहीं है, हमें आंसर सिर्फ उतना ही लिखना चाहिए जितने की हमें ज़रूरत हो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what other animals protect the environment apart of honey bee, list them. यानी और कौन से ऐसे एनिमल्स हैं जो हमारे इकोसिस्टम को बनाने में मदद करते हैं, उसको बैलेंस रखने में मदद करते हैं, लिखिए। तो देखिए सबसे पहले तो अर्थवॉर्म आता है, ये हमारी मिट्टी को उपजाऊ करते हैं, आंट्स, बी, ओ बर्ड्स और फ्लाइज, फ्लाइज यानी हाउस फ्लाइज है ना, एक्सेट्रा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सारी हमारी इकोसिस्टम को बनाए रखने में मदद करती है। इसके अलावा भी बहुत सारी हैं, अगर आपके जहन में कोई आती है तो आप लोग उसे लिख लेंगे। तो आज की वर्कशीट हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.